हेलो फ्रेंड्स आप सबका स्वागत है आपके चैनल नीशू होप में आज हम इस फीडियो में सीखने चा रहे हैं है सिंपल सलवार की कटिंग दू तेहों पे ये कपड़ा रखा हुआ है सबसे पहले हम यहाँ पे बेल्ट की कटिंग कर देंगे 22 इंच हमने बेंट की कटिंग करनी है और इसके जो हमने चुडाई ली है वो ली है 9 इंच 5 इंच की रेडि होगी हमारी बेल्ट सलवार की आपकी कितनी बेल्ट है उसके हिसाफ से लेंगे उससे आप 3 इंच एक्स्टा कपड़ा लेंगे और कट कर देंगे मैंने अब यहाँ पे इस तरीके से फोल्ड कर लिया है कपड़ा यह देखिए अब यहाँ पे हम जो सलवार की कटिंग करने वाले हैं जो हमारे पट हैं और जो कुंदे हैं आप पता नहीं कि अपने भाशा में क्या बोलते हों वो सारे एक ही इसी तरीके से कट होंगे सलवार के यहाँ से हम पट निकालेंगे जिसको आप सलवार का पूंचा भी बोलते हो तो जितना आपका सलवार का पूंचा है उतना आप यहाँ पे रख लेंगे उसे आप एक इंच एक्स्ट्रा रख सकते हैं क्योंकि वो हमारा सिलाई में आ जाएगा तो यहां पर साड़े छे पूंचा मेरा है तो मैंने यहां पर साथ रख लिया है तो यहां पर देखिए मैंने यहां पर अपने पट की लंबाई रखी है पांच इंच आपका पूंच बेल्ट होगी और उसे जो आपका लेंच है आप वो रख लेंगे लेंच से एक इंच एक्स्ट्रा मैं रखती हूँ तो देखिए यहां पर मैंने कपड़ा बरबर कर लिया है और जितना हमारा पूंच है उससे मैंने यहां पर एक इंच एक्स्ट्रा रख लिया है और यही हम यहां पर रख लेंगे इस तरीके से अब वो मार्किंग को इस मार्किंग के साथ मिला देंगे तो यह हमारे कुंदे निकल जाएंगे दो कुंदे या इस side से निकल जाएंगे और दो कुंदे इस side से निकल जाएंगे और वो हमारा फोल्ड किया हुआ हमारा पट होएगा यानि की सलवार का पूण चाओगा तो यहां से हम मारकिंग पे जो कील लगाई हैं इनको इस तरह से cut कर देती हैं तो यह हमारी सिंपल सलवार थी अगर आपके पास कपड़ा कम है तो आप इस तरीके से सलवार कट कर सकती है दो मीटर और धाई मीटर की सलवार इसलिए इस तरीके से कट हो जाती है अगर आपके पास कपड़ा कम हो तो ये सलवार कट करने का बहुत ही easy तरीका है तो ये हमारे जो कपड़ा है साइड में कर देते हैं extra कपड़ा है अगर आपको यहाँ पे देखें मैं बता देती हो अगर आपको इसकी चुंटे बढ़ानी हैं तो क्या करना है यहाँ पे आपको हमारा 10-9 इंच तक हम यहाँ पे नॉर्मल आसन लेते हैं तो हमने यहाँ पे कपड़ा जितना आपका चोड़ा है देखें यहाँ पे इतनी एक्स्ट्रा कपड़ा था मेरे पास तो मैंने इसको यहाँ पे इस तरीके से रख लिया है और जो यह बागी कपड़ा है यह मैं यहाँ से कार देती हूँ एक्स्ट्रा यह कपड़े से हमारे चुंटे के हैं जो ज़्यादर दल जाएंगी सेमी पट्याला स्टाइल की थोड़ी सी बन जाएगी तो यहाँ से हम अपना रख लेते हैं सड़नों 10 इंच रख लेते हैं यहाँ से क्योंकि यह हमारे एक्स्ट्रा कपड़ा है बात में एक्स्ट्रा कटाई कर देंगे इस तरीके से हमा इसको मिला लेंगे देखिए अब यहाँ पर इस तरी से मार्किंग कर लेनी है अब यह जो कपड़ा है यह दोनों कुंदों में डलेगा मैं यहाँ पर इस तरीके से कटिंग कर रही हूँ उसके बाद मैं इसी कटिंग को दूसरे कुंदे के उपर रख के इस कटिंग कर लूँगी तो मैंने वहाँ से पहले कट नहीं किया आप चाहें तो पहले कट कर सकते हैं देखिए मैं पूरी फिनिशिंग बाद में करूँगी तो यहाँ पर मैंने इस तरह से सलवार कटिंग की है अगर आपको यह मैठड अच्छा लगे तो प्लीज इसे अपलाई जरूर करें इस तरह से सलवार कटिंग करना बहुत ही एजी है जो बिगनर्स है वोन के लिए भी बहुत एजी है इसकी स्टीचिंग भी बहुत एजी है और भी डिफरेंट डिफरेंट सलवार की कटिंग हमने सीख रखिया अब देखें, यहां से मैं कपड़ा इस तरीके से कट कर रही हूँ और यह अलग कर लेंगे हम लोग यह आप पहले готов कर सकती है अब चाहें थो और चाहें थो इस तरीके से मैंने किया ऐसे भी कर सकती है तो अब मैं इसको पहले हम सेंटर से अलग कर देंगे क्योंकि यह हमने दूनों पट के साथ जोनने है सुरी कुंदों के साथ जोनने है अब हम इसको प्लेस करती है मैंने थोड़ा मैथर आगे पीछे कर दिया लेकिन आप ऐसा नहीं करेंगे इस तरीके से कटिंग जो मैंने अभी कटिंग बता रही हूँ यहाँ पहले करेंगे और उसके बाद वो कपड़ा रखते होई कटिंग आपको करनी है मैंने नहीं पता था मेरे पास कपड़ा एक्स्ट्रा बच जाएगा इसलिए मैंने वो पहले कटिंग नहीं बताई आपको तो आप इस तरीके से रखेंगे पहले और अपना जो कपड़ा है जो है यह हमारा जो कपड़ा एक्स्ट्रा डालना होता है यह आपको 16 इंच तक आपको कटिंग कर लेनी है जहाँ पे हमारे आजसन है वहाँ पे आपको 16 इंच तक कटिंग कर लेनी है उसके बाद यह कपड़ा डालेंगे देखिए यहाँ पे अच्छे से बरबर से कपड़ा सेट कर लेंगे नहीं तो आपको सल्वार की जो साइड की सिलाई होती है वो हमारी सही से नहीं आती चोटा कपड़ा हो जाता है इसलिए इसको परबर करना बहुत ही जरूरी है अब एक्स्टा कपड़ा मैं कट करने वाली हूँ तो देखिए एक्स्टा कपड़ा मैंने कट कर दिया है जो वीडियो यह देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कूल न भूलें पहली बार अगर विजिट कर रहे हैं और अगर आप अलड़ी विजिट सौरी मेरे सब्सक्राइबर हैं तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करें और शियर भी जरूर करा करें बड़ी मेहनर से वीडियो मनाई जाती ह एक लाइक तो ज़रूर करा करें प्लीज मोटिवेट होती है उसे मैं बहुत ज़्यादा तो देखिए अब यहां पर इस तरीके से मैंने इसको सेट कर दिया है यह देखिए इस तरीके से एक बात का ध्यान ज़रूर रखें जो आपको कपड़ा आप एक्स्रा डार रहें यह एक इझच एक्स्रा ही रखा करें और नीच जहां पर आपनी ज़ोइंट करना है इसरी से तो आपके देखा यह न देकाठिक Прक कॉंदी है और अपर से बेल्ट ड़किगी है तो आप इसकी सलाई आप इसली कर लेंगे इस लाइब बहुत बार सिखाई हुई है वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद